तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बी सेकेंड सेमेस्टर के Political Science यानी राजनीति शास्त्र के एमसीक्यू टाइप के most important question and answer के बारे में। एमसीक्यू का मतलब आप लोग जानते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं, बहुविकल्पीय। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी में परीक्षाएँ बहुविकल्पीय बेस पे होने वाली हैं बी सेकेंड सेमेस्टर में, उनको ये वीडियो कंप्लीट जरूर देखनी चाहिए। उनको उनके एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी, काफ़ी ऐसे सारे क्वेश्चन होंगे जो आपको परीक्षा में देखने को मिलेंगे और कंप्लीट पीडीएफ भी आपको मिलने वाली है। कैसे मिलेगी, कहाँ पर मिलेगी, इसकी भी जानकारी इस वीडियो के मध्य में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज की इस वीडियो का पहला प्रश्न है कि किसने कहा राज्य कानून का शिशु और जनक दोनों है, यानी कि छोटा बच्चा और उसका फादर दोनों है, ठीक है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। मैका ईवर एक प्रमुख विद्वान है, समाजशास्त्री हैं, राजनीतिज्ञ हैं। इन्होंने ही कहा है कि राज्य कानून का बच्चा और पिता दोनों है, ठीक है। सही जवाब इसका होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला है कि कानून संप्रभु की आज्ञा है, ये बात कौन से विद्वान ने कही है? कानून संप्रभु की आज्ञा है, ये किसका कथन है? ऐसा भी क्वेश्चन देखने को मिलता, मिल सकता है, या फिर किसने ये बात कही है, ऐसा भी हो सकता है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑस्टन ने ये बात कही है। सही जवाब आ होगा, जो कि प्रमुख विद्वान और राजनीतिज्ञ हैं। अगला प्रश्न है कि किसने कहा कि सत्य, ठीक है, सत्य द्वारा आरोपित आचार व्यवहार का नियम ही कानून है। आपको इसको सतत भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये बात कही है, उस विद्वान का नाम है ऑक्सफोर्ड शब्दावली, ठीक है। एक मिनट, एक मिनट, फिर से क्वेश्चन पढ़ते हैं। किसने कहा है कि सतत या फिर सतत द्वारा आरोपित आचार व्यवहार का नियम ही कानून है? तो ये बात आपको ऑक्सफोर्ड के शब्दकोश में मिली है, ध्यान रखेंगे। सही जवाब आ होगा। अगला प्रश्न है कि न्यायाधीन कानून बनाते और उनको इसका अधिकार भी है। न्यायाधीन कानून बनाते भी हैं और ये उनका आ, इस ठीक है, उनको इसका अधिकार भी है। ये बात कौन से विद्वान ने कही है? तो ये बात कही है प्रमुख विद्वान विल्सन के द्वारा कही गई है। बी नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि किसने कहा है कि राज्य का अस्तित्व व्यक्ति के जीवन को नैतिक बनाने के लिए है? तो ये बात प्रमुख विद्वान के द्वारा कही गई है, जिनका नाम है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, अरस्तु ने कही है। राज्य का अस्तित्व व्यक्ति के जीवन को नैतिक बनाने के लिए है, ये बात अरस्तु प्रमुख विद्वान ने कही है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि सर्वप्रथम राज्य वह है, यानी कि सबसे पहले राज्य वह है जो व्यक्ति के सदाचार और धर्म परायणता के अधिका, ठीक है, अधिकाधिक समरूप है, ये किस विद्वान का कथन है? तो ये बात कही गई है प्रमुख विद्वान प्लेटो के द्वारा। सही जवाब ये होगा, ध्यान रखेंगे।
अगला प्रश्न है कि किसने कहा है कि कानून नैतिकता की रक्षा के लिए उसके चारों ओर एक चाहर दीवारी है? तो ये बात प्रमुख विद्वान के द्वारा कही गई है, उनका नाम है बारकर। ये भी प्रमुख विद्वान और राजनीतिज्ञ हैं। इन्होंने ही कहा कि कानून नैतिकता की रक्षा यानी कि उसकी सिक्योरिटी के लिए उसके चारों ओर एक तरीके से प्रोटेक्शन के समान है, एक तरफ जाल के समान है, ठीक है, चार दीवारी है, ठीक है, ये बात बारकर, ठीक है, बारकर ने कही है, अ नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि किसने कहा है या फिर कौन से विद्वान ने कहा है कि कानून देश की नैतिक प्रगति के दर्पण होते हैं? तो ये बात कही गई है प्रमुख विद्वान विल्सन के द्वारा, सही जवाब ये होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि नागरिकों के दैनिक जीवन एवं आचरण को नियमित करने वाले कानून को कौन सा कानून कहते हैं? तो नागरिक यानी आम जनता जो पब्लिक, इसके दैनिक जीवन एवं आचरण को नियमित करने वाला जो कानून होता है, जो जजमेंट होता है, ठीक है, उसको कौन सा कानून कहते हैं? तो ध्यान रखेंगे, इसका सही जवाब हो जाएगा option number A, general justice यानी कि सामान्य कानून। ए नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि कौन से विद्वान ने कहा है या फिर किसने कहा है कि कानून के पालन का मूल कारण दमन नहीं बल्कि या फिर वरन कानून के पाल की इच्छा होती है? तो ये बात प्रमुख विद्वान मैका ईवर के द्वारा कही गई है। सही जवाब ये होगा, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि निम्न में कौन कानून के ऐतिहासिक विचारधारा के प्रतिपादक है? मतलब कौन सा प्रमुख विद्वान है जो कानून के ऐतिहासिक विचारधारा के प्रतिपादक हैं? तो ध्यान रखेंगे, इनका नाम है sir Henry Manne. A number सही जवाब होगा। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है एग्जाम के लिए, एग्जाम में देखने को मिल सकता है, पूरी उम्मीद है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि दार्शनिक विचारधारा को कानून में प्रयोग करने वाले प्रतिपादक हैं कौन? मतलब कि दार्शनिक विचारधारा को कानून में प्रयोग करने वाले प्रतिपादक या फिर कौन विद्वान या प्रतिपादक हैं, ठीक है। तो हीगल प्रतिपादक हैं, फिर विद्वान विद्वान भी बोल सकते हैं, राजनीतिक भी बोल सकते हैं, ठीक है। अगला है कि कानून के समाजशास्त्रीय विचारधारा के पोषक कौन है? तो कानून के समाजशास्त्रीय जो विचारधारा है, विचारधारा जो होती है, उसके पोषक है मैका एवर जी। ए नंबर सही जवाब। ए भी प्रमुख विद्वान है जो कि मैं आपको बता ही चुका हूँ कई बार इनके बारे में। अगला प्रश्न है कि वे नियम जो राज्य के सभी कर्मचारी यानी कि सभी जो नौकर होते हैं, जो सर्वेंट होते हैं, जो जहाँ पर जॉब करते हैं, ठीक है, तो वे नियम जो राज्य के सभी कर्मचारियों के अधिकारों तथा कर्तव्यों को निश्चित करते हैं किस कानून के अंतर्गत आते हैं? तो ये सब आते हैं ठीक है, प्रशासकीय कानून के अंतर्गत। सही जवाब इसका हो जाएगा ए नंबर। अगला है कि अगला प्रश्न है कि भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन किस कानून के अंतर्गत आता है? तो भारत का जो राष्ट्रपति होता है इसका जो निर्वाचन है वो आता है संवैधानिक कानून के अंतर्गत, इसलिए सही जवाब बी होगा। प्रमुख प्रश्न है, महत्वपूर्ण है, कई बार रिपीटेड भी है, तो ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि कानून जनता के लिए राजसत्ताधारी आज्ञा है, इस कथन के प्रमुख लेखक कौन है, या फिर ये पंक्ति या फिर ये लाइन कौन से विद्वान ने कही है कि कानून जनता के लिए राजसत्ताधारी आज्ञा है? तो ये बात है, ये जो लाइन है प्रमुख विद्वान ऑस्टिन के द्वारा कही गई है। ए नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि कानून के प्रसंग में विश्लेषणात्मक विचारधारा के मुख्य समर्थक कौन हैं? तो उनका नाम है ऑस्टिन भी हैं समर्थक इसके, और बिलोबी भी हैं, हालैंड भी हैं। तो ये जितने भी विद्वान यहाँ पर दिए गए ये सभी लोग जो हैं ये कानून के प्रसंग में विश्लेषणात्मक विचारधारा के समर्थक हैं, सपोर्टर हैं, इसलिए सही जवाब डी होगा क्योंकि ये सभी लोग हैं। अगला है कि कानून के प्रसंग में ऐतिहासिक विचारधारा के मुख्य समर्थक कौन है? तो उस प्रमुख विद्वान का नाम है, ध्यान रखेंगे, पोलक, मेटलैंड, हेनरीमेन। तो ये सभी जितने भी हैं ये सभी इसके समर्थक हैं, इसलिए सही जवाब डी होगा उपरोक्त में से सभी। अगला है कि कानून के स्वरूप के तुलनात्मक विचारधारा के प्रतिपादक कौन विद्वान हैं? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, हरवर स्पेंसन और मार्गन, ये दो हैं प्रमुख विद्वान हैं जो कानून के स्वरूप की तुलनात्मक विचारधारा के प्रतिपादक हैं। आ नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि कानून लॉ शब्द का हिंदी रूपांतरण है या लॉ किस भाषा का शब्द है? तो ये जो है ये एक भाषा होती अंग, ठीक है, आंग्ल भाषा का है, बी नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि किसने कहा कि अधिकारियों एवं कर्तव्यों की उस पद्धति को कानून कहते हैं जिसे सरकार लागू करती है? तो ये बात प्रमुख विद्वान ग्रीन जो कि विद्वान है, प्रमुख समाजशास्त्री और राजनीतिज्ञ हैं, इन्हीं के द्वारा कही गई है। ए नंबर सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन है कि कानून का, ध्यान से सुनेंगे, कानून नियमों का वह समूह है जिसे राज्य मान्यता देता है और न्याय व्यवस्था के प्रशासन में लागू करता है। ये कथन कौन से विद्वान ने कहा है या फिर कौन से विद्वान ने बात कही है? तो उनका नाम है प्रोफेसर, ठीक है, सॉल मंड के द्वारा कही गई है। ए नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि कानून के विश्लेषणवादी संप्रदाय ने किस दर्शन से प्रेरणा ग्रहण की है? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आदर्शवादी।
अगला प्रश्न है कि आदर्शवाद का प्रारंभ किससे समझा जाता है? आदर्शवाद का प्रारंभ किस विद्वान से समझा जाता है? सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्लेटो से। अगला प्रश्न है कि कानून के संबंध में विश्लेषणवादियों की विचारधारा किससे प्रभावित होती, कौन से विद्वान से? तो ये होती है बेंथम एवं ऑस्टिन से। सही जवाब ए नंबर होगा, ध्यान रखेंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्लेषणात्मक शाखा के लेखक नियमों को प्रगतिशील न मानकर गतिहीन मान लेते हैं, ये कथन कौन से विद्वान का है? तो ये कथन जो है वह गैटल का है। ए नंबर सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे। अगला है कि निम्न में से कौन से विचारक कानून के औपचारिक स्रोत की अपेक्षा उसकी विषय वस्तु पर अधिक बल देते हैं? तो ध्यान रखेंगे वो विचारक हैं ऐतिहासिक विचारक। ठीक है, सही जवाब ए होगा। अगला है कि निम्न में से कौन से विचारक अतीत के वास्तविक कानून की अपेक्षा दार्शनिक या कानून के अमूर्त रूप का अध्ययन करते हैं? ठीक है, तो वो लोग हैं दार्शनिक विचारक टाइप के, जो दार्शनिक विचारक होते हैं वो सब लोग होते हैं, ये सब करते हैं अध्ययन। सही जवाब ये होगा। अगला कि कानून के स्रोत में दार्शनिक विचारधारा के पोषक कौन सा है, विद्वान है? तो कानून के स्रोत में दार्शनिक विचारधारा के पोषक हैं हिंग, ठीक है, हिंगल कांट। सही जवाब ये होगा, ध्यान रखेंगे, ये तो दो प्रमुख विद्वान हैं। अगला है कि निम्न में से कौन सा ऐतिहासिक विचारधारा के रूप में प्रदर्शित करता है? तो इन ऑप्शनों में से दिया गया तुलनात्मक विचारधारा जो है ये ऐतिहासिक ठीक है, ऐतिहासिक विचारधारा के रूप में प्रदर्शित करता है। ए नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि किस विचारधारा के अनुसार कानून सामाजिक शक्तियों की उपज होती है? तो ये होती है समाजशास्त्रीय विचारधारा के अनुसार आ, कानून सामाजिक शक्तियों की उपज होती है। सी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि निम्न में से कौन से विचारक समाजशास्त्रीय विचारधारा के पोषक हैं? तो उस विद्वान का नाम है, ध्यान रखेंगे। आपको कमेंट सेक्शन में बताना अगर आपको सही उत्तर। चलिए इसका उत्तर आप बताइए कमेंट सेक्शन में अगर आपको मालूम है। चलिए देखते कितने स्टूडेंट को मालूम है। चलिए बताइए, आपके ऊपर है क्वेश्चन। अगला है कि निम्न में से कौन सा विचारधारा कानून की अच्छाई बुराई का निर्णय उसके परिणामों के आधार पर करती है? तो ये उसके समाजशास्त्रीय विचारधारा के आधार पर ये करती है। ये नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि निम्न में से किस विचारधारा के अनुसार कानून का अस्तित्व राज्य के पूर्व माना जाता है? ठीक, पूर्व में माना जाता है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा समाजशास्त्रीय विचारधारा वो है। इसका जवाब सी नंबर होगा। अगला है कि निम्न में से कौन, निम्न में से कौन सी विचारधारा राज्य की संप्रभुता पर नहीं वरन मतलब बल्कि कानून की संप्रभुता पर भी बल देती है, तो वो विचारधारा कौन सी है? तो उस विचारधारा का नाम है, ध्यान रखेंगे, अभी प्रमुख प्रश्न है एग्जाम के लिए, वो है समाजशास्त्रीय विचारधारा। थर्टी फाइव का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है।
अगला क्वेश्चन है कि यह कहकर, यानी कि यह कहकर कि कानून राज्य से स्वतंत्र नहीं हो सकता, किस विचारधारा की आलोचना की गई है? तो ये बात कौन से विचारधारा में कही गई है या फिर आलोचना की गई है, उस विचारधारा का नाम बताना है। ठीक है, तो इस विचारधारा का नाम है समाजशास्त्रीय विचारधारा। ए नंबर इसका सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे ए नंबर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऋण, यानी कि जिसको आप लोग बोलते हैं, क्या बोलते हैं, लोन संबंधी कानून किस प्रकार के कानून की श्रेणी में आते हैं? तो ये जो सब हैं ये आते हैं व्यक्तिगत कानून के श्रेणी में, इसलिए सही जवाब इसका होगा सी नंबर। वीडियो को पूरा देखते रहिएगा, अगर अभी तक यहाँ वीडियो देखते देख रहे हैं आप लोग तो वीडियो को पूरा देखते रहिएगा, आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। ठीक है, साथ साथ में आपको मैं पीडीएफ भी देने वाला हूँ विथ आंसर सहित सॉल्व्ड, ठीक है, पूरी पूरी। तो जान तो लीजिए कम से कम महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में, समझ तो लीजिए। कोई आपका तो हम पैसे तो ले नहीं रहे, फ्री ऑफ कॉस्ट है, बस आपका थोड़ा टाइम जा रहा है, तो भाई टाइम जा रहा है तो आपको नॉलेज मिल रहा है। तो ऋण संबंधी कानून जिस प्रकार के कानून की श्रेणी में आता है वो है व्यक्तिगत कानून, ध्यान रखेंगे। अगला कि कानून और जायदाद खरीदने व बेचने के कानून किस श्रेणी के अंतर्गत आते हैं? कानून और जायदाद खरीदने और बेचने के कानून किस श्रेणी के अंतर्गत आते हैं? तो ये आते हैं व्यक्तिगत कानून के अंतर्गत, बी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि चोरी, डकैती और हत्या करने वालों को दंड देने के लिए जो कानून बनाए जाते हैं वो किस प्रकार के कानून के अंतर्गत आते हैं? तो ये जो सब चोरी, डकैती, हत्या जो इस तरीके के कार्य लोगों के द्वारा किए जाते हैं या फिर इनलीगल कार्य किए जाते हैं, तो इस इसका जो दंड मिलता है लोगों को, ये जिस कानून के अंतर्गत आते हैं वो है सार्वजनिक कानून। बी नंबर सही जवाब होगा। बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। अगला है कि सर्वोच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट का गठन और शक्तियां कानून के किस प्रकार की श्रेणी में आता है? बहुत प्रमुख प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। तो सुप्रीम सॉरी सर्वोच्च न्यायालय का गठन और शक्तियों का कानून जिस श्रेणी में आता है वो संवैधानिक कानून है, क्योंकि ये आप सभी के जो संविधान में लिखा गया है बाकायदा उसी हिसाब से आपका जो दंड जिस भी के अंतर्गत जिस भी अनुच्छेद में आप दंड के आप अधिकारी बनेंगे उसके अंतर्गत ही आपको वो दंड दिया जाएगा। ठीक है, इसलिए ये जो सब आता है संवैधानिक यानी कि संविधान के जो कानून है उसके अंतर्गत आता है। ठीक है, अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि राज्यपाल की नियुक्त यानी कि राज्यपाल का जो सिलेक्शन है किस कानून की श्रेणी में आता है? तो जब राज्यपाल की नियुक्त की जाती है तो ये जो आता है जिस श्रेणी या फिर जिस कानून की श्रेणी में आता है वो है संवैधानिक कानून, क्योंकि ये सब चीज़ें संविधान के में जो लिखा है उसी हिसाब से उसकी नियुक्ति की जाती है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा देश प्रशासकीय कानून की सर्वोत्तम उदाहरण है? तो सिंपल सा उत्तर है इसका फ्रांस। ठीक है, फ्रांस जो देश है ये प्रशासकीय कानून की सर्वोत्तम का सबसे बड़ा उदाहरण है, एग्जाम्पल है, सी नंबर सही जवाब। अगला है कि निम्न में से कौन सा कानून प्रचलित रीति रिवाजों और परंपराओं का विकसित रूप होता है? ठीक है, तो ये है प्रथागत कानून। ठीक है, सही जवाब इसका हो जाएगा बी नंबर, ध्यान रखेंगे सही जवाब बी होगा। अगला कि किस देश के कानून में रीति रिवाजों ने महत्वपूर्ण भाग लिया है? तो ध्यान रखेंगे बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, सही जवाब इसका हो जाएगा इंग्लैंड। ठीक है, इंग्लैंड देश के कानून में रीति रिवाजों ने महत्वपूर्ण भाग लिया है, डी नंबर सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन है कि रीति रिवाजों को शामिल कर कॉमन लॉ किस देश में काफ़ी प्रचलित है? तो रीति रिवाजों को शामिल कर कॉमन लॉ जिस देश में काफ़ी प्रचलित है उस देश का नाम है, ध्यान रखेंगे जर्मनी, डी नंबर सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न कह रहा है कि भारत में किसे अध्यादेश जारी करने का अधिकार प्राप्त है? तो ये जो आद, ये जो अधिकार है वो राष्ट्रपति जी को ही है, डी नंबर सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे। अगला है कि कानून के किस स्रोत के अनुसार ईश्वर की समस्त सत्ता को कानून का उद्गम माना जाता है? तो ये माना जाता है धर्म को, ए नंबर सही जवाब। अगला कि किन विचारकों के अनुसार दंड अपराधी के लिए निषेधात्मक उपहार है? तो ये बात हिंगल कांट ने कही है, ए नंबर सही जवाब। अगला कि किस विचार के अनुसार दंड देने में भावना या दुर्भावना से काम नहीं लिया जाना चाहिए, ये बात जो है या फिर विचार ये जो है ये बेंथम ने दिया है, ए नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि किसके अनुसार वह समाज जो जीवन की कद्र करता है उसे तत्परता, ठीक है, तत्परता, ठीक है, तत्परता से जीवन नहीं लेना चाहिए। ठीक है, तो तत्परता से जीवन नहीं लेना चाहिए, ये बात जो है प्रमुख विद्वान के द्वारा कही गई, इनका नाम है टाफ्ट, ए नंबर सही जवाब होगा। अगला कि आँख के लिए आँख और दांत के लिए दांत, दंड के लिए सिद्धांत के अंतर्गत कौन सा सिद्धांत आता है? तो ये आता है प्रतिशोधात्मक सिद्धांत, ए नंबर सही जवाब। अगला कि विधि के समक्ष समानता संबंधित है, किस समानता से? तो ये जो है वो नागरिक समानता से संबंधित है, इसका सही जवाब होगा सी नंबर। अगला कि निम्नलिखित में से या फिर निम्नांकित में से कौन सा कानून का स्रोत नहीं है?
तो जो है वो समिति जो है कानून का स्रोत नहीं है, डी नंबर सही जवाब। अगला कि वास्तविक कानून उसका आदेश है जिसे दूसरों को आदेश देने का अधिकार प्राप्त है, ये कथन प्रमुख विद्वान लॉक का है, बी नंबर सही जवाब। अगला कि निम्न में से कौन सा दंड का सबसे पुरातन सिद्धांत है? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर प्रतिशोधात्मक और प्रतिकलात्मक सिद्धांत, यही सबसे पुरातन सिद्धांत है दंड का, ठीक है। अपराध मतलब जो दंड जिसको सजा दी जाती है, ठीक है, आ नंबर सही जवाब होगा। तो आज की इस वीडियो में हम आपको फिफ्टी, ठीक है, फिफ्टी फाइव क्वेश्चन बता रहे हैं। हालांकि हमने एक वहाँ से मतलब कि पीडीएफ तैयार की जिसमें आपको हंड्रेड क्वेश्चन मिल जाएंगे। वीडियो लंबी ना हो, समय आपका ज़्यादा वेस्ट ना हो, लेकिन फिफ्टी फाइव क्वेश्चन यानी पचपन क्वेश्चन मैंने आपको समझ पेश किया, उनको थोड़ा समझाया आपको, ठीक है। बाकी के हंड्रेड क्वेश्चन की जो पीडीएफ है वो आपके लिए तैयार की गई है, जिसमें आपको क्वेश्चन भी होंगे, उसके सामने उसका उत्तर भी लिखा होगा, टिक होगा, जो कि वो पीडीएफ आपको मिल जाएगी। कहाँ पर मिलेगी ये बात सुन लीजिए, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम व्हाट्सअप का लिंक दिया गया है, तो दोनों से ज्वाइन हो जाइएगा। लेकिन जब व्हाट्सअप ग्रुप से ज्वाइन होंगे, ज्वाइन होने के बाद आपको एक सबसे नीचे नीले कलर का एडमिन का ऑप्शन दिखेगा, तो एडमिन पर जैसे क्लिक करेंगे तो हमारा नंबर व्हाट्सअप चैटिंग के लिए शो हो जाएगा। तो उस पर सेंड मतलब मैसेज कर दीजिएगा कि सर हमें भी second semester political science की एमसीक्यू टाइप की पीडीएफ सेंड कर दीजिए। जैसे आप मैसेज करेंगे हम आपको सेंड कर देंगे, ठीक है। और ये आपका अपना ही चैनल success2u है, तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद।